Glycolysis, the payoff phase. First the contents, payoff phase, reactions of payoff phase and net gain of glycolysis. So first the what is payoff phase? Pay off का मतलब क्या होता है कि कहीं आपने इन्वेस्ट किया है, वहाँ से आपको जो वापस कोई चीज़ दे रहा है तो इसको हम क्या कहते हैं, ये चीज़ हमें पे ऑफ कर रही है। यानी हम किसी, अगर इन जनरल देखें तो जब हम किसी जगह कोई कोई चीज़ ख़रीदते हैं, कोई प्लॉट ख़रीदते हैं, कोई गाड़ी ख़रीदते हैं, फॉर the यानी कि बिज़नेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जब हमें वहाँ से कोई चीज़ प्रॉफिट दे रही होती है कि हम कहते हैं कि हमें पे बैक कर रही है, पे ऑफ कर रही है ये चीज़। सिमिलरली Glycolysis को अगर हम देखें तो Glycolysis लिविंग सेल्स के अंदर एक एनर्जी हार्वेस्ट या एनर्जी प्रोड्यूस करने का एक मेथड है या फिर प्रोसेस है। ये एनर्जी प्रोड्यूस करने का मतलब है एटीपी जो है वो सिंथेसाइज करने का एक मेथड है। Glycolysis के there are two halves. First half of glycolysis के अंदर एनर्जी या एटीपी प्रोड्यूस नहीं होती बल्कि एटीपी यूटिलाइज होती है, इसलिए फर्स्ट हाफ को हम कहते हैं ये ये उसके जो है वो Preparatory Phase है, ये वो फेज़ है जिस पर अभी हम इन्वेस्टमेंट हो रही है। सेकेंड हाफ ऑफ Glycolysis जो है वो है जिसके दौरान एटीपी प्रोड्यूस होगी, सेल को एनर्जी वहाँ से मिलेगी, तो इसलिए हम सेकेंड हाफ ऑफ Glycolysis को क्या है, पे ऑफ फेज़ का नाम देते हैं, यानी वो फेज़ या वो हिस्सा जिसके दौरान एनर्जी हासिल होगी सेल को। अब Glycolysis के टोटल there are ten reactions या टेन स्टेप्स हैं, उसमें से जो फर्स्ट फाइव स्टेप्स हैं वो हैं जिसके दौरान एनर्जी सेल्स को इन्वेस्ट करनी पड़ती है, और जो लास्ट वाले फाइव स्टेप्स हैं ये वो हैं जिसके दौरान एनर्जी हासिल होगी। तो जो लास्ट वाले फाइव स्टेप्स हैं यानी reaction number six to reaction number ten, ये वो रिएक्शंस हैं या ये वो स्टेप्स हैं जिसके दौरान एटीपी प्रोड्यूस होती है, सेल को एटीपी गेन होती है। तो सिक्स से टेन तक के जो रिएक्शन है they are called the pay off reaction या पे ऑफ फेज कहलाएगा। अच्छा, अगर पे ऑफ फेज का टोटल हम देखें तो पे ऑफ फेज में हमें net gain total four ATP pay off phase हमें देगा, जिसमें से दो तो वो होंगे जो इन्वेस्ट की होंगी और दो जो है वो एडिशनल हमें मिलेगी। इसके अलावा एटीपी के साथ साथ Glycolysis के दौरान जो है वो एनएडीएच मिलता है। एनएडीएच जो है वो हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन कैरियर्स हैं जो आगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में एटीपी प्रोड्यूस करवाते हैं। तो इस तरह से पे ऑफ फेज के दौरान एटीपी प्रोड्यूस होगी और एनएडीएच भी प्रोड्यूस होंगे। Here we have detail cycle of या detail flow of the pay off phase. अगर पे ऑफ फेज को हम देखें तो ये जो ऊपर हमारे पास थ्री कार्बन्स हैं, they are actually the glyceraldehyde three phosphate. अब अगर हम थोड़ा सा गौर करें पिछले साइकिल को देखें, जब वन सिक्स जो फ्रुक्टोज वन सिक्स बिस फास्फेट की ब्रेकडाउन हुई थी तो फ्रुक्टोज एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल था। फ्रुक्टोज की ब्रेकडाउन से दो थ्री कार्बन मॉलिक्यूल्स बने थे और वो दोनों फिर बाद में ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट में कन्वर्ट हो गए। तो ये बेसिकली एक ही ग्लूकोज की ब्रेकडाउन से दो जो है वो थ्री कार्बन मॉलिक्यूल्स हैं, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट्स हैं। तो दो मॉलिक्यूल्स हैं, दोनों पैरेलल देंगे, हम एक को स्टडी करेंगे तो जो एक साइड होगी वो बिल्कुल एज इट इज़ दूसरी साइड भी चलेगी। Payoff phase का जो है वो पहला रिएक्शन या Glycolysis का जो छठा रिएक्शन अगर हम इसको देखें, ये वो स्टेप है जिसके दौरान ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट एक इनऑर्गेनिक फास्फेट ग्रुप को एक्सेप्ट करेगा and it is converted into one three bis phosphoglyceric acid, या बिस फास्फो की जगह बाज़ पर जो डाई फास्फो लिखा होता है। ये वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट या डाई फास्फोग्लिसरेट जो है, अच्छा यहाँ अगर हम थोड़ा सा एक मैं को डिटेल आपको क्लियर करता चलता हूँ कि अक्सर बुक्स के अंदर आपको जब Glycolysis पढ़ते हैं तो ये लिख वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट लिखा होता है ग्लिसरिक एसिड की जगह। एक्चुअली जितने भी एसिड्स होते हैं लिविंग सेल्स के अंदर वो आयोनाइज हो जाते हैं, इसलिए हम फिर एसिड लिखने के बजाय एट का वर्ड यूज़ करते हैं। जैसे हमारे पास जो है वो इन सिंपल वर्ड्स में हम यूज़ करते हैं एसिटिक एसिड, लेकिन लिविंग सेल्स के अंदर हम एसिटिक एसिड के बजाय एसीटेट का वर्ड यूज़ करते हैं। तो इस तरह से लैक्टिक एसिड है, लेकिन लिविंग सेल्स के अंदर हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं, लैक्टेट का वर्ड यूज़ करते हैं। सिमिलरली जब आप पढ़ेंगे तो यहाँ इस डायग्राम में आप देख रहे हैं कि लिखा हुआ है वन थ्री डाईफास्फोग्लिसरिक एसिड, लेकिन अक्सर बुक्स में आपको यहाँ ग्लिसरिक एसिड के बजाय ग्लिसरेट लिखा हुआ मिलेगा। तो सिमिलरली ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट से बनेगा वन थ्री डाईफास्फोग्लिसरेट या one three bis phosphoglyceric acid. Then step number seven, step number seven के ऊपर वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट या one three diphosphoglyceric acid is converted into three phosphoglyceric acid. अच्छा, आम बुक्स में अगेन जब हम इसको देखेंगे तो वहाँ हमें मिला गया थ्री फास्फोग्लिसरेट लिखा हुआ मिलेगा, यानी जैसे ग्लिसरिक एसिड लिखा हो वहाँ सिंपल क्या लिखा होगा, ग्लिसरेट लिखा होगा, G L Y C E R A T E, तो ग्लिसरेट जो है उसका लिखा हुआ मिलेगा हमें। Then three phosphoglyceric acid is converted into two phosphoglyceric acid. फिर नेक्स्ट स्टेप के ऊपर two phosphoglyceric acid is converted into phosphoenol pyruvate या phosphoenol pyruvic acid. Last step के ऊपर हमें जहाँ दो पायरुवेट्स मिलेंगे, बाज़ जगहों के ऊपर यहाँ पायरुविक एसिड भी लिखा हो सकता है। अच्छा, अगर आप इस पूरे रिएक्शन को हम देखें तो ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट से पायरुवेट बनने तक एक पायरुवेट इस तरफ बनेगा, एक पायरुवेट इस तरह से बनेगा, तो इस तरह से एक ग्लूकोज से दो पायरुवेट्स जो है वो बनते हैं। अगर हम स्टेप नंबर सिक्स को देखें तो स्टेप नंबर सिक्स के ऊपर एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, वो है एन ए डी एच की फॉर्मेशन। ये एन ए डी एच जो है ये बेसिकली हमारे पास एनएडी था, ऑक्सीडाइज फॉर्म है इसकी। ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फास्फेट से ये दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा और हाइड्रोजन एक्सेप्ट करेगा, जिसकी वजह से it is converted into NADH। NADH के पास हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन्स हैं और बाद में जाकर यही हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन जो है एटीपी प्रोड्यूस करवाते हैं। तो इसलिए जहाँ एनएडीएच प्रोड्यूस हो रहा तो इसको भी वेरी इंपॉर्टेंट कंसिडर किया जाता है सेल के लिए, क्योंकि इससे आगे एटीपी प्रोड्यूस होनी है। स्टेप नंबर सेवन के ऊपर जहाँ वन थ्री बिस फास्फोग्लिसरेट थे, थ्री फास्फोग्लिसरेट बन रहा है, यहाँ एक एटीपी प्रोड्यूस हो रही है और सेकेंड एटीपी हमारे पास जो है वो लास्ट स्टेप के ऊपर जो है प्रोड्यूस होगी, जहाँ phosphoenol pyruvate is converted into pyruvate. एक तरफ टू एटीपीज, सिमिलरली चूंकि ये पैरेलल रिएक्शन है तो दूसरी तरफ ही दो एटीपीज प्रोड्यूस होंगे। तो पे ऑफ फेज के अंदर जो टोटल एटीपीज प्रोड्यूस होंगे they are actually four ATPs. आप जैसे पिछला स्टेप था उस पर दो एटीपीज इन्वेस्ट हुए थे, तो यानी टोटल फोर एटीपीज प्रोड्यूस हो रहे हैं, दो एटीपी पहले यूटिलाइज हो चुके हैं, तो नेट गेन जो होगा it will be two ATPs. तो here we have net output of glycolysis. Glycolysis अगर हम टोटल देखें तो दो हाफ्स हमने जैसे अभी कहा कि there are two halves, one is the preparatory phase another one is the जो है वो Payoff phase. Preparatory phase के दौरान टू एटीपीज इन्वेस्ट होते हैं और जो पे ऑफ फेज है it is giving us four ATPs. तो अगर हम इसका टोटल इनपुट देखें तो टू एटीपीज हैं, टोटल आउटपुट कितना है फोर एटीपीज हैं। अब आउटपुट में से इनपुट अगर माइनस कर देंगे तो जो नेट गेन होगी it will be two ATPs. तो Glycolysis के दौरान टू एटीपीज प्रोड्यूस हो रहे हैं और साथ टू एनएडीएच के मॉलिक्यूल बन रहे हैं। अच्छा, Glycolysis बेसिकली एनएरोबिक रेस्पिरेशन को रिप्रेजेंट करता है। अगर आप सिंपल देखें ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल अगर एरोबिक रेस्पिरेशन के थ्रू ब्रेकडाउन होगा तो it will give about 36 ATPs, जबकि Glycolysis के थ्रू इससे कितने मिलेंगे ओनली टू एटीपीज। इसीलिए Glycolysis जो है ये एनर्जी देता तो है, लेकिन इसकी अमाउंट एनर्जी का या जो नेट आउटपुट ऑफ एनर्जी है वो कम है as compare to aerobic respiration.